उसकी वर्दी। और एक सोल्जर अपनी वर्दी की इज्जत के लिए अपनी जान भी दे सकता है।
तो हेलो एंड welcome again दोस्तों। URI The Surgical Strike किस किस को याद है? भाई साहब मुझे तो बहुत अच्छी तरीके से याद है। क्यों याद है? क्योंकि उसमें मेन लीड में एक्टर था Vicky Kaushal. बाय गॉड उस जैसा बंदा, उस जैसी एक्टिंग शायद किसी ने नहीं करी होगी। एक आर्मी का जो बंदा, एक कैप्टन, एक लीडर कैसा होना चाहिए, उस बंदे ने उसमें निचोड़ कर दिखाया है। और वही चीज़ सेम वाइब सेम एरा फिर से देखने को मिलने वाला है Sam bahadur के मूवी में। जी हाँ दोस्तों, sam bahadur एक रियल लाइफ इंसिडेंट पर आधारित मूवी है जिसमें real biography of Sam Manekshaw की दिखाया जाएगा। और बाय गॉड Vicky Kaushal ये बंदा जब भी स्क्रीन पर आया है खा गया कसम से। एक आर्मी बंदे का, एक आर्मी पर्सन का, एक आर्मी सोल्जर का, ऑफिसर का कैसा एटीट्यूड होना चाहिए, कैसा रुतबा होना चाहिए, इस बंदे ने कूट कूट कर दिखाया है। बाय गॉड आपको लगेगा ही नहीं कि आप Vicky Kaushal को देख रहे हो, आपको लगेगा कि एक ऐसे ट्रेंड ऑफिसर को देख रहे हो जिसका फोकस एंड फोकस सिर्फ एक अपनी आर्मी के लिए है, अपनी देश की भक्ति के लिए है, और वो कूट कूट के निचोड़ के देखने को मिल रहा है। यार गिरगिट की तरह ये बंदा कभी भी, मतलब आप कॉमेडी मूवी में ले लो तो ये बंदा वहां पर छाया पड़ा है, गोविंदा नाम मेरा जो आपने देखी होगी। उसके बाद एक्शन मूवी ले लो, विलेन के रूप में ले लो, तो वर्सिटैलिटी की कोई भी कमी इसके अंदर दिख नहीं रही है। वही चीज़ ना बाय गॉड sam bahadur में ये पूरा टीजर देख रहा था, मुझे URI The Surgical Strike की ज़बरदस्त तरीके से याद आ रही थी और उससे भी कहीं ज़्यादा मिलने वाला है इस बार इसमें, क्योंकि इस बार पूरी की पूरी फौज सिर्फ Vicky Kaushal के अंडर में रहने वाली है। Sam bahadur जो जनरल से भी ऊपर की पोस्ट, फील्ड मार्शल की रैंक पर ये दिखाया जाएगा और उसके अंडर में कोई एक बटालियन या फिर दो बटालियन या फिर कुछ एक फौज की टुकड़ी नहीं होगी, पूरी की पूरी फौज आर्मी उसके अंडर में होगी। और दुश्मन देश से जीतने के लिए हमने URI The Surgical Strike में इस बंदे की वो स्ट्रेंथ देखी थी, तो इसमें पूरी की पूरी जब इसके पास फौज है तो ये किस किस लेवल के कारनामे दिखा सकता है इसमें। भाई साहब मैं बहुत एक्साइटेड हूँ इस मूवी के लिए, क्योंकि एक आर्मी पर्सन में यार यही बंदा जमते हुए नजर आया है। हमने पिछली मूवीज़ भी देखी हैं और भी मूवीज़ देखी हैं देशभक्ति से रिलेटेड, आर्मी सोल्जर से रिलेटेड बहुत सी मूवीज़ इंडिया में आई हैं, लेकिन यार इस बंदे जैसा एटीट्यूड जो बिल्कुल पूरा घुस जाता है, वैसा एटीट्यूड हमें और भी किसी एक्टर में नहीं देखने को मिला। डायलॉग्स आर अमेजिंग, खासकर वो वाला डायलॉग कि ये एक जंग है, मुझे और मेरे सोल्जर को इसी की ट्रेनिंग मिली है, आप राजनीति करो जिसकी आप लोगों को ट्रेनिंग मिली है। Amazing dialogue. दूसरा वो there will be no more withdrawal, Sam is here. Amazing amazing dialogue delivery by him. मतलब यहाँ पर मोटिवेशन एंड इंस्पिरेशन भी ज़बरदस्त तरीके से मिलने वाला है, कूट कूट कर मिलने वाला है। सिर्फ टीजर में ही इतने सारे गूज़बम्स आ रहे थे ना देख देख कर, तो पूरी मूवी में कितने गूज़बम्स आएंगे, बहुत सारे गूज़बम्स आने वाले हैं। पूरी मूवी ये, इसका कंटेंट बड़ा प्यारा है यार, पूरा चिपका के रखेगा आपको, पूरे एक उस टाइम का एरा दिखाएगा जब एक वॉर सिचुएशन में कैसे एक लीडर अपने फौज के लिए टाइम टाइम पर डिसीजंस लेता है, टैकल करने के लिए दूसरी सेना को, मतलब रणनीतियाँ कैसे कैसे बनाएगा। उस जो टिपिकल सिचुएशन जो होती है ना प्रॉब्लम्स वाली, जहाँ पर किसी का भी दिमाग नहीं चलता है, लेकिन उस टाइम पर यह बंदा अपना दिमाग चलाएगा और हमें वो चीज़ देखने को मिलेगी कि यार कैसे प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन ये निकालने वाला है।
बनाएगा वो प्रॉब्लम यार निकालने
कसम से मज़ा आएगा और एक बार के लिए आप इससे जुड़ जाओगे और आप भी यहाँ पर सॉल्यूशंस निकालने लग जाओगे एक बार आप स्टोरी से जुड़ गए तब।
यहाँ पर
तो ये चीज़ बहुत ही दमदार लगी।
स्टोरी से जुड़ गए
और सबसे सॉलिड वाला की जो लास्ट वाला डायलॉग लगा एंड में टीजर के, जब उससे कहते हैं कि सोल्जर्स की ड्यूटी होती है देश के लिए जान देना, बट रिटालिएट में जब वो डायलॉग मारता है कौन, अपना Vicky Kaushal, कि सोल्जर्स की ड्यूटी है देश के लिए दुश्मन की जान लेना।
दमदार लगी और सॉलिड में जान इसकी ड्यूटी की जान ज़मीन
This is amazing sir, ये वाला बहुत ही ज़बरदस्त डायलॉग लगा है। स्क्रीन प्ले, स्टोरी लाइन एक नंबर होने वाली है, ऑसम होने वाली है।
नंबर होने वाली कम होने वाली रिलीज़ करी जानी एक दिसंबर
दिसंबर को मूवी रिलीज करी जानी है। कब? एक दिसंबर को। एक दिसंबर, अब आपका दिमाग घूमेगा यार एक दिसंबर का तो जानवर आ रहा है, मतलब एनिमल मूवी आ रही है, बट कोई बात, हमने बहुत से बड़े बड़े क्लैशेस देखे हैं, गदर टू, ओ एम जी टू, दोनों में से कौन फ्लॉप हुई?
एनिमल मूवी आ रही है।
कोई भी फ्लॉप नहीं हुई। हाँ, कमाई के मामले में डेफिनेटली एनिमल सबसे ज़्यादा कमाई करके ले जाएगी, sam bahadur उतनी कमाई नहीं कर पाएगी, लेकिन दिल पर छाप कौन छोड़कर जाएगी?
नहीं हुई। कमाई करके ले जाए कमाई नहीं कर पाएगी छोड़कर जाएगी।
sam bahadur. एनिमल भी छोड़ेगी, लेकिन sam bahadur के लिए वो इज्जत, वो रेस्पेक्ट अलग से आएगी जनता में।
अलग से
और बाय गॉड इस मूवी को लोग देखेंगे भी और बहुत से लोग भी देखेंगे, क्योंकि इसमें अपने URI The Surgical Strike से सीधा Vicky Kaushal हैं, वो भी फील्ड मार्शल की पोस्ट पे, सबसे बड़ी पोस्ट पर, जहां पर पूरी की पूरी फौज उनके अंडर में रहने वाली है।
मार्शल की
तो किस हिसाब की ये रणनीति बनाएंगे, डायलॉग डिलीवरी बड़ी ज़बरदस्त है इनके द्वारा।
रहने वाली है। रणनीति
URI The Surgical Strike का एक डायलॉग अभी भी फेमस है, कौन सा? हाउस the जोश, और वही डायलॉग अभी भी चल रहा है। तो सेम एटीट्यूड, सेम वही Vicky Kaushal हमें इस बार भी देखने को मिलने वाला है।
अभी भी चल रहा सेम
भाई साहब मैं बड़ा एक्साइटेड हूँ यार कि ये बंदा क्या करने वाला है मूवी में, मतलब खा जाएगा।
कि ये
ट्रेलर अभी आना बाकी है और ये ट्रेलर ज़बरदस्त आग फाड़ के जाएगा।
भी आना और
तो अभी थोड़ा ज्ञान की बातें कर लेते हैं।
बातें फील्ड मार्शल सैम बंदा कौन मार्शल sam bahadur को
फील्ड मार्शल sam bahadur, ये बंदा कौन था? फील्ड मार्शल sam bahadur को सैम मानेकशॉ के नाम से भी जाना जाता था। इस बंदे का फुल नाम था field marshal Sam Hormusji Framji Jamsetji Manekshaw, and he is the chief of army staff.
जाना जाता फुल नाम field marshal Jamsetji.
और Indo Pakistani की जब वॉर हुई थी 1971 में, इनका बहुत बड़ा हाथ था उस लड़ाई को देश के लिए लाने में, जीत लाने में।
Army staff बहुत बड़ा हाथ
तो Sam Manekshaw was the first field marshal of India and was confirm the rank of January 1 in 1973।
जीत India
मतलब फील्ड मार्शल की इन्हें पोस्ट कब दी गई थी? 1973 जनवरी 1 में। और sam bahadur जो फर्स्ट फील्ड मार्शल थे, उन्हीं की बायोग्राफी पर यह मूवी बनाई जा रही है।
जनवरी
तो what is the duty of field marshal?
जा रही है।
अभी यहाँ पर एक क्वेश्चन घूमेगा कि इनकी ड्यूटी क्या होती है।
तो it is the senior most military rank and the five star rank of Indian armed force, है ना।
Indian armed
सबसे बड़ी पोस्ट होती है, जनरल से भी ऊपर पोस्ट होती है, जिनके अंडर में पूरी फौज होती है, जिनके अंडर में पूरी आर्मी होती है।
जनरल से भी पोस्ट अंडर फौज होती
ये रैंक जो फील्ड मार्शल की रैंक है, ये कब प्रोवाइड करी जाती है?
मार्शल की रैंक प्रोवाइड करी जाती है।
जब कोई सेरेमोनियल फंक्शन हो या फिर वॉर टाइम सिचुएशन हो, और most of the time war time में ही हमें फील्ड मार्शल की ज़रूरत पड़ती है, तब ही हाई रैंकर जो ऑफिसर्स होते हैं उनको प्रमोट करा जाता है, या फिर मेनली जनरल को ही प्रमोट करा जाता है फील्ड मार्शल की रैंक पर।
Most of the time
तो जनरल भी इनके नीचे होते हैं, फाइव स्टार रैंक होती है इनकी।
मार्शल की रैंक पर
फील्ड मार्शल क्यों, इसके बाद और कोई फील्ड मार्शल क्यों नहीं आया?
मार्शल क्यों इसलिए भी नहीं आया।
इसलिए भी नहीं आया क्योंकि फील्ड मार्शल की सिर्फ एक ऐसी पोस्ट है इंडियन आर्मी में जिस ड्यूटी को आपको मरते दम तक, लेकिन हाँ हैवी वॉर सिचुएशन होगी, कोई भी जंग वाली स्थिति आएगी ना, सबसे बड़ी जंग वाली स्थिति, तब हमें फील्ड मार्शल की ज़रूरत पड़ती है और उस टाइम पर कोई भी प्रमोट हो सकता है फील्ड मार्शल में, मतलब पूरी फौज को अपने कंट्रोल में रखता है।
फील्ड मार्शल इंडियन आर्मी जिस ड्यूटी आपको मरते तक वॉर सिचुएशन होगी, वाली स्थिति सबसे बड़ी जंग वाली मार्शल की ज़रूरत पड़ती है और उस कोई भी प्रमोट पूरी फौज को अपने
तो भाई साहब ये होने वाली है पूरी मूवी की कहानी।
ये होने वाली की कहानी।
तो Sam bahadur जो फर्स्ट फील्ड मार्शल थे, उन्हीं के ऊपर ये पूरी बायोग्राफी दिखाई जाएगी।
sam bahadur फील्ड मार्शल के
और वो जो एटीट्यूड Vicky Kaushal का दिख रहा है वो बेशक सैम मानेकशॉ का है।
दिखाई जाएगी का दिख रहा है वो मैंने पर्सन का जो जनरल का जो
एक आर्मी पर्सन का जो एटीट्यूड होता है, एक जनरल का जो एटीट्यूड होता है, बाय गॉड वो एटीट्यूड दिखा रहा है ये बंदा, और ज़बरदस्त तरीके से दिखा रहा है।
तरीके से दिखा रहा है, बहुत ही बारीकी इस बंदे ने स्टडी किया है, उसके बाद उसको अपने डाला है।
बहुत ही बारीकी से इस बंदे ने उसको स्टडी किया है और उसके बाद उसको अपने कैरेक्टर में ढाला है। तो ये चीज़ बहुत ज़बरदस्त तरीके से देखने को मिलने वाली है, क्योंकि मैं फिर कह रहा हूँ URI The Surgical Strike में ये बंदा खा गया था।
तो ये चीज़ बहुत मिलने वाली है। फिर स्ट्राइक में बंदा खा गया था, बटालियन एक सेना की, उसमें
एक छोटी सी बटालियन मिली थी मात्र कुछ एक सेना की, और उसमें हमें इतना ज़्यादा गूज़बम्प्स देखने को मिला था। तो यहाँ पर पूरी की पूरी फौज इस बंदे को मिलने वाली है।
देखने को मिला था। यहाँ पर
और जब वॉर टाइम सिचुएशन होगा, जब भी वॉर टाइम सिचुएशन होगा या फिर ट्रेनिंग का सिचुएशन होगा, ये बंदा खा जाएगा।
मिलने वाली है और जब वॉर टाइम सिचुएशन होगा, जब भी वॉर टाइम सिचुएशन होगा, सिचुएशन होगा, आ जाएगा वहाँ पर
वहाँ पर इसकी जो स्ट्रेटेजिक वाली एटीट्यूड देखने को मिलेगा ना, एक जनरल का मतलब कैसे साफ माइंडेड, एक हैवी वॉर सिचुएशन में भी कैसे हमें एक अच्छा निर्णय लेना है, ये बंदा वहाँ से ज़बरदस्त तरीके से छाने वाला है।
वाली देखने को मिलेगा। जनरल का साफ हैवी वॉर सिचुएशन में कैसे निर्णय लेना है, ये बंदा वहाँ
तो वो सब चीज़ें देखने के लिए मैं बड़ा एक्साइटेड हूँ।
आने वाला बड़ा कितने एक्साइटेड वो आप लोग बताएंगे नीचे कमेंट बॉक्स पर।
आप लोग कितने एक्साइटेड हैं वो आप लोग बताएंगे नीचे कमेंट बॉक्स पर। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।
मिलते हैं अगली वीडियो में।